पूरा दिन व्रत में भूखा रहने के बाद जब शाम में खाने की बारी आती है, तब ऐसा लगता है कि कुछ बढ़िया सा मिल जाए, जो कि टेस्टी भी हो, हेल्दी भी हो, हल्का भी हो और बिना प्याज लहसुन के भी हो। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आज हम बनाने जा रहे हैं शाही सब्ज़ी, जिसे बनाने के लिए हम टमाटर, अदरक और हरी मिर्च ले लेंगे और उसकी प्योरी बनाकर साइड पर रख देंगे। एक कढ़ाई या कुकर में थोड़ा सा घी गरम करेंगे, उसके अंदर साबुत काली मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा जीरा चटका लेंगे और थोड़ी सी हींग डालेंगे। जब जीरा चटक जाएगा तब हम इसके अंदर अपने टमाटर, अदरक, हरी मिर्च की प्योरी ऐड कर देंगे और कुकिंग प्रोसेस को फास्ट करने के लिए हम इसके अंदर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच भर के नमक डाला है। मिक्स कर देंगे और अब हम उसके अंदर डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च और थोड़ा सा धनिया पाउडर। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम सिम गैस पर भुनने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये भुन रहा है तब तक हम एक कढ़ाई या पैन में थोड़ा सा घी लेकर थोड़े से मखाने उसके अंदर रोस्ट कर लेंगे। जब ये 80 परसेंट क्रंची हो जाए तब हम इसके अंदर थोड़े से काजू ऐड करेंगे, क्योंकि काजू जल्दी भुन जाते हैं तो हमने शुरू में इसलिए ऐड नहीं किए। हम इसको इस स्टेज पर ऐड करेंगे और भून लेंगे। भूनने के बाद हमारा देखेंगे तड़का भी तैयार हो चुका है, उसने घी छोड़ दिया है। अब हम ये जो मखाने और काजू हैं इसके अंदर ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको बॉईल करने के लिए चढ़ा देंगे। मखाने और काजू को अच्छे से मिक्स करके इसमें हम पानी डालेंगे और अब हम इसको फुल गैस पर बॉईल होने के लिए चढ़ा देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको एक बॉयल दे देंगे। जब अच्छे से इसके अंदर बॉयल आ जाएगा तब हम इसके अंदर पनीर ऐड करेंगे। पनीर मैंने यहाँ पर रॉ ऐड किया है, आप चाहें तो इसको शैलो फ्राई या डीप फ्राई भी कर सकते हैं और हल्के हाथों से मिक्स करेंगे ताकि पनीर जो है वो टूटे नहीं। अब हम इसके अंदर थोड़ी सी कसूरी मेथी क्रश करके डाल देंगे और इसी स्टेज पर हम यहाँ पर गरम मसाला और थोड़ा सा दालचीनी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद, हल्के हाथों से मिक्स करने के बाद 10 मिनट के लिए इसको ढककर रख देंगे। करीबन 10 मिनट के बाद हम इसके अंदर धुली हुई किशमिश ऐड करेंगे और फिर से इसको एक बॉयल के बाद करीबन 10 से 15 मिनट के लिए ढककर रख देंगे ताकि सारे मसाले एब्जॉर्ब हो जाए और बढ़िया सी शाही सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसे आप कुट्टू की पूरी, सिंघाड़े की पूरी, रोटी परांठा, नॉर्मल पूरी, रोटी परांठा, लच्छा परांठा, रुमाली रोटी, चावल किसी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। एंजॉय your शाही सब्ज़ी।